नमस्कार, आप देख रहे हैं InKhabar और मैं हूं आपके साथ आशीष राजेंद्र कुमार। शेर जब दो कदम पीछे लेता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो भाग के पीछे जा रहा है, नहीं, वो शिकार करने के लिए तैयार होता है। कुछ इस कदर ही स्टीव स्मिथ का नाम इस शेर के तौर पर सामने आ रहा है। जी हाँ, जिस तरीके से उनको जब चोट लगी थी और वो बाहर हुए थे तो ऐसे ही उम्मीद की जा रही थी कहीं ना कहीं स्टीव स्मिथ की फॉर्म पर इसका कोई असर तो नहीं पड़ेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और ऑस्ट्रेलिया बनाम इंग्लैंड के बीच मैनचेस्टर में एशेज सीरीज के चौथे टेस्ट में जब स्टीव स्मिथ के बल्ले से 211 रन निकले तो सबको ये पता लग गया कि भाई टेस्ट क्रिकेट का बब्बर शेर केवल एक यही है। टेस्ट क्रिकेट को जिंदा रखने वाले स्टीव स्मिथ लगातार अपने बल्ले से शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं, तो वहीं इंग्लैंड टीम के जो गेंदबाज हैं उनके छक्के भी छुड़ाने में कहीं भी पीछे नहीं है। बात की जाए स्टीव स्मिथ के एशेज की पिछली आठ पारियों के बारे में तो उनमें से उनके नाम पे दो दोहरे शतक, तीन शतक और तीन फिफ्टी आई हैं। तो ऐसे में अनुमान लगाया जा सकता है कि स्टीव स्मिथ कितनी शानदार फॉर्म से गुजर रहे हैं। यही आलम है कि जो मैनचेस्टर में चौथा टेस्ट मैच चल रहा है ऐसे सीरीज का, उसमें ऑस्ट्रेलिया की जो पकड़ है वो मजबूत बन गई है। चार सौ सतानवे रन ऑस्ट्रेलिया ने अपनी पहली पारी में बनाए आठ विकेट के नुकसान में, जिनमें कि टॉप स्कोरर रहे स्टीव स्मिथ। दो सौ ग्यारह रनों की शानदार पारी स्टीव स्मिथ ने खेली, जो कि मैच का केंद्र बिंदु बनी रही। तो वहीं जब इंग्लैंड अपनी पहली पारी में खेलने उतरी तो तेईस रन पे इंग्लैंड अपना एक विकेट गंवा चुकी है। उस समय उनके जो रोरे वंस ओपनर हैं वो मात्र पंद्रह रन बनाकर क्रीज पर टिके हुए हैं, तो वहीं ऑर्बिट जो उनके और दूसरे ओपनर हैं वो तीन रन बनाकर क्रीज पर खेल रहे हैं। बात की जाए अगर स्टीव स्मिथ की, तो जब एक साल का उन पर बैन लगा तो ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं स्टीव स्मिथ नाम का एक सूरज है वो ढल जाएगा और अब वो क्रिकेट में इस तरीके से वापसी नहीं कर पाएगा। लेकिन एक साल के बैन के बाद जब स्टीव स्मिथ वापस आए तो इस तरीके से वो धाड़े कि उन्होंने क्रिकेट जगत में हल्ला कर दिया। चाहे वो वनडे क्रिकेट हो या टेस्ट क्रिकेट, स्टीव स्मिथ का कोई हानि नहीं है। हाल ही में स्टीव स्मिथ ने भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली को आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में नंबर एक के पायदान से नीचे फेंक दिया और वो जाकर नंबर एक बैट्समैन बन गए। उसी राह पर चलते हुए एक और मील का पत्थर उन्होंने हासिल कर लिया और अपने टेस्ट करियर का तीसरा दोहरा शतक जड़ सबको ये बता दिया कि टेस्ट क्रिकेट का असली बादशाह केवल स्टीव स्मिथ है। अब देखना ये होगा कि मैनचेस्टर का जो टेस्ट मैच है तो उसमें जिस तरीके से स्टीव स्मिथ की दो सौ ग्यारह रनों की इनिंग आई है तो क्या ऑस्ट्रेलिया ये मैच जीत पाती है या नहीं, क्योंकि अब तक जो ऐसे टेस्ट के टेस्ट सीरीज के तीन मैचेस खेले गए उनमें एक ऑस्ट्रेलिया के नाम रहा है, एक मैच ड्रॉ रहा है, तो वहीं एक मेज़बान इंग्लैंड ने अपने नाम किया है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल InKhabar को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।